Welcome to Agriculturepedia. नमस्कार दोस्तों, agricultureheritage के एक और वीडियो में आपका स्वागत है और आज का टॉपिक है cropvoyage in world and India. तो दोस्तों, जो वोएज वर्ड है इंग्लिश लिटरेचर में, उसका मीनिंग होता है लॉन्ग जर्नी या फिर बहुत लंबे सफ़र पे जब कोई जाता है तो हम उसको वोएज कहते हैं। और यहाँ पे crop voyage का मतलब ये है कि किस तरीके से डिफरेंट क्रॉप्स भारत में बाहर से इंट्रोड्यूस की गई या फिर जिनका ओरिजिन भारत में है वो यहाँ से वर्ल्ड वाइड माइग्रेट करके पहुँच गई। और दोस्तों, शुरुआत से ही इंडिया को मेगा एग्रो बायोडाइवर्सिटी कंट्री माना गया है, यानी हमारा देश ऐसा देश है जिसमें बहुत आयत में विभिन्नता पाई जाती है, चाहे वो एनिमल्स में हो, चाहे वो प्लांट्स में हो, चाहे वो माइक्रोब्स में हो। Because हमारी जो कंट्री है वो आधी ट्रॉपिकल रीजन में है, आधी टेम्परेट रीजन में है। तो चूँकि अलग-अलग क्लाइमेट्रिक कंडीशंस यहाँ पे मिल जाती हैं, अलग-अलग टेम्परेचर्स यहाँ पे मिल जाते हैं और अलग-अलग ऑल्टीट्यूड्स पे बहुत सारे अलग-अलग प्लांट स्पीशीज़ मिलते हैं, इसलिए बायोडाइवर्सिटी होना लाजमी है। तो इंडिया जो है इसके अंदर एग्जॉटिक क्रॉप्स किस तरह से बाहर से अंदर आई और हमारी जो इंडिजिनस क्रॉप्स थी जो यहाँ पे डोमेस्टिकेट की जाती थी वो यहाँ से बाहर कैसे गई, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। और जो मेजर इंडिसेस हैं जो हम यूज़ करेंगे कि हमें किस तरह से प्रमाण मिले हैं इन चीज़ों के, वो हैं, सबसे पहला है आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स, यानी पुरातत्व विभाग ने किस तरीके से जो पुराने रिमेन्स मिले हैं उनकी छानबीन करके किस तरह से पता लगाया कि किस क्रॉप का ओरिजिन कहाँ पे रहा है, या फिर कुछ लिटरेरी सोर्सेज, जिस तरह से हम पुराने ग्रंथों को जब पढ़ते हैं, चाहे वेद होते हैं या फिर हमारे दूसरे, अ, ऐसे ग्रंथ होते हैं जिनको ट्रैवलर्स ने लिखा है कि जब एक ट्रैवलर एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाता है तो वो ज़्यादातर किताबें लिखता था और उस किताबों में वहाँ पे उस कंट्री में पाई जाने वाले प्लांट्स, एनिमल्स और लोगों के जीवन के बारे में वर्णन किया करता था। उन्हीं सोर्सेज से हम आज पता कर सकते हैं कि कौन सी क्रॉप्स का ओरिजिन कहाँ पे हुआ है। और तीसरा जो सोर्स होता है वो होता है दोस्तों एंशिएंट डेटिंग, जिसको हम कार्बन डेटिंग भी कहते हैं। इसके अंदर रेडियो आइसोटोपिक कार्बन, जिसको हम सी फोर्टीन कहते हैं, उसका प्रमाण मिलता है और उसकी हाफ लाइफ से हम पता कर सकते हैं कि कौन सी क्रॉप किस कंट्री में कितने पुराने काल से मिलती चली आई है।
दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हम कुछ लिमिटेशंस जान लेते हैं एविडेंसेस की, जिसकी वजह से ये crop voyage को लेकर के इतना कंफ्यूजन रहता है अलग-अलग साइंटिस्ट के बीच में कि कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि इस क्रॉप का ओरिजिन एक कंट्री है और कुछ साइंटिस्ट बिलीव करते हैं कि दूसरी कंट्री है। तो सबसे पहला कारण तो ये है कि बहुत सारी ऐसी क्रॉप्स हैं जो कि वेजिटेटिवली प्रोपोगेट होती हैं। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन मतलब होता है कि किसी भी प्लांट के अगर बीज के अलावा या फ्रूट के अलावा किसी और पार्ट से अगर वो प्रोपोगेट हो रहा है तो इन प्लांट्स के बारे में आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस बहुत ही कम हैं। दूसरा रीज़न ये है दोस्तों कि जितनी ओरिएंटल लैंग्वेजेस हैं यानी पुरानी भाषाएं हैं जैसे कि संस्कृत, प्राकृत, पाली, द्रविडियन, इनके बारे में बहुत सारे लोगों को अच्छी जानकारी नहीं है और पुरानी लैंग्वेजेस में ही पुराने ग्रंथ लिखे गए हैं और इस वजह से लोग उस नॉलेज को शेयर नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट एक डिफ़िकल्टी आती है दोस्तों कि जितनी प्लांट स्पीशीज़ हैं उनकी जो लैटिन सिनोनिम्स हैं उनको ना ना तो हम आइडेंटिफाई कर कर पाते हैं ना ही वेरीफाई कर पाते हैं। बहुत सारी ऐसी भी क्रॉप्स होती हैं दोस्तों जो कि माइनर क्रॉप्स होती हैं जिनका बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस नहीं होता है। उनके बारे में या तो बहुत ही पुअर डॉक्यूमेंटेशन हुआ है या फिर बहुत ही कम इंफॉर्मेशन पाई गई है। और लास्ट कारण है दोस्तों कि जितने भी एंशिएंट इंट्रोडक्शंस हुए हैं इंडिया में या इंडिया से बाहर, उनको हम डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते हैं, उसको करने में हमें बहुत ज़्यादा कठिनाई का अनुभव होता है। तो दोस्तों अब हम जानेंगे कुछ ऐसे एंशिएंट क्रॉप इंट्रोडक्शंस के बारे में जो हमारे रोज़मर्रा के जीवन में अभिन्न अंग बन गए हैं। तो सबसे पहली क्रॉप है दोस्तों ओकरा या फिर लेडी फिंगर जिसको हम भिंडी भी कहते हैं, और इसका बोटानिकल नेम है एबलमॉस्कस एस्कुलेंटस। इसका ओरिजिन जो है वो एशिया माना गया है, लेकिन बहुत सारे साइंटिस्ट में मतभेद है कि इसका जो एंसेस्ट्रल होम है वो या तो अफ्रीका है या फिर इंडिया है, और संस्कृत में इसको टिंडिशा या फिर गंधमूला भी कहते हैं। दूसरी क्रॉप है अनियन या फिर एलियम सीपा, इसको हम हिंदी में प्याज कहते हैं। इसका primary centre of origin central Asiatic region माना गया है और सेकेंडरी सेंटर्स मेडिटेरेनियन रीजन्स को माना गया है। इंडिया में इसका रेफरेंस हमको सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में मिलता है और संस्कृत नेम्स हैं इसके पलंदुह और सुकंदा, और बहुत ही पुराने ज़माने से इंडिया में इसका डोमेस्टिकेशन होता आया है, ऐसा आर्कियोबोटानिकल रिमेन से प्रमाणित है।
नेक्स्ट क्रॉप है गार्लिक या फिर लहसुन, जिसको हम एलियम सटाइवम कहते हैं। इसका ओरिजिन सेंट्रल एशिया में माना गया है और लगभग 3000 बीसी में जो मोहनजोदड़ो पीरियड था, उस टाइम पे इंडिया, इजिप्ट और मेसोपोटामिया के बीच में जो ट्रेड रिलेशंस थे, उन्हीं से ये समझा जाता है कि ये इंडिया में आए हैं। और बाद में चूंकि ये बल्ब से ग्रो किया जाता है तो इंडिया में इसकी खेती शुरू हो गई। और इसका संस्कृत नेम है महा औषध या फिर लशुनः या फिर रासोनकहा। नेक्स्ट क्रॉप है दोस्तों एमरेंथ, जिसको हम एमरेंथस हाइपोकॉन्ड्रियाकस भी कहते हैं। ये नदर्न मैक्सिको का नेटिव है और थर्ड मिलेनिया बीसी में इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था। हिमालय रीजन में बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में कल्टीवेट किया जाता है और संस्कृत में इसको तंदुलीय भी कहते हैं या फिर चौलाई भी कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है कैश्यू नट, जिसको हम काजू कहते हैं। इसका बोटानिकल नेम होता है अनाकार्डियम ऑक्सीडेंटेल। ये ब्राज़ील या फिर वेनेजुएला का नेटिव होता है और जम्बुकेश्वर टेम्पल में इसके रिमेन्स मिले हैं, जिसमें इसका डिपिक्शन पाया गया है पूरे फ्लावर्स और फ्रूट्स के साथ। और संस्कृत में इसका नाम होता है बीजर सुल या फिर शूफहारा या फिर काजू टका। नेक्स्ट क्रॉप है पाइनएप्पल, जिसे हम अनानास कहते हैं और बोटानिकल नेम है अनानास कोमोसस और ब्राज़ील का नेटिव होता है। और ये माना गया है कि इंडिया में फिफ्थ सेंचुरी एडी में इंट्रोड्यूस किया गया था। फिफ्थ सेंचुरी एडी के टाइम में मध्य प्रदेश के उदयगिरी केव टेम्पल्स में बहुत सारे स्कल्पचर्स मिले हैं, जिसमें इस फ्रूट का हमें वर्णन मिलता है वनमाला ऑफ विष्णु के फॉर्म में। और इसके संस्कृत नेम्स हैं अन्नानासम और बहुनेत्र फलम। नेक्स्ट फ्रूट है दोस्तों कस्टर्ड एप्पल या फिर लार्ज एनोनो एनोना, जिसे हम एनोना चेरीमोलिया भी कहते हैं। ये कोलंबिया, इक्वाडोर और पेरू का नेटिव होता है और 1820 में ये इंडिया में इंट्रोड्यूस किया था। इसी के जैसा एक और कस्टर्ड एप्पल होता है जिसे हम बुलक्स हार्ट भी कहते हैं और इसका बोटानिकल नेम है अनोना रेटिकुलाटा और ये ट्रॉपिकल अमेरिका का नेटिव होता है और ये माना गया है कि इंडिया में आने के बाद इसने अपने आप को यहाँ के वातावरण के हिसाब से ढाल लिया था और इसका संस्कृत नेम है राम सीता या लवुनी या फिर रामफल या फिर कृष्ण बीजम।
नेक्स्ट क्रॉप है दोस्तों चिली पेपर, जिसको हम हरी मिर्च कहते हैं। ये खाने में बहुत तीखी होती है और इसका बोटानिकल नेम होता है कैप्सिकम एनम और ये साउथ अमेरिका की नेटिव होती है। और ये माना गया है कि पोर्चुगीज जब इंडिया आए सिक्सटीन्थ सेंचुरी एडी में तो अपने साथ हरी मिर्च को भी लेकर के आए और संस्कृत में इसे कहते हैं कटुवीरा या फिर मरीची फलम। नेक्स्ट क्रॉप है सैफ्लावर, जिसको हम कार्थमस टिंक्टोरियस कहते हैं और एविडेंसेस ये सजेस्ट करते हैं कि ईस्टर्न मेडिटरेनियन रीजन या फिर पर्शियन गल्फ में इसका ओरिजिन हुआ था और एंशिएंट संस्कृत स्क्रिप्चर्स में इसे कुसुम्ब कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है दोस्तों चिकपी या फिर बंगाल ग्राम, जिसको हम साइसर एरेटिनम भी कहते हैं और शुरुआत में ये तुर्की में ग्रो की गई थी लगभग 7000 बीसी में और इंडिया में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था लगभग 2000 बीसी में। ये शुरुआत में मेडिटरेनियन बेसिन में कल्टीवेट की जाती थी और एंशिएंट राइटिंग्स में इसको चनक भी कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है वाटरमेलन या फिर सिट्रुलस लेनेटस, जिसको हम मतीरा या तरबूज कहते हैं। ये सदर्न अफ्रीका का नेटिव होता है और इंडिया में ये फोर्थ से सेवेंथ सेंचुरी एडी में आया। सुश्रुत ने इसका वर्णन किया है कि इंडस रिवर के बैंक्स के किनारे किनारे इसका कल्टीवेशन किया जाता था और संस्कृत में इसको तरमबूज या फिर कृष्ण बीजा या फिर मधुर फल भी कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है तोसा जूट, जिसको हम कॉर्कोरस ऑलिटोरियस कहते हैं। अफ्रीका इसका प्राइमरी सेंटर ऑफ ओरिजिन है और इंडिया या फिर इंडो म्यांमार रीजन इसका सेकेंडरी सेंटर है। और इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमें जूट की टेक्सटाइल्स होने के प्रमाण मिलते हैं। संस्कृत में इसको पत्ता कहते हैं या फिर कक्का तपत्रक कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है मस्क मेलन या फिर खरबूज, जिसको क्यूक्यूमिस मेलो कहते हैं। खाने में बहुत मीठा होता है और नेटिव होता है अफ्रीका का, लेकिन इसका साथ ही साथ इंडियन सब कॉन्टिनेंट भी इसके वेरिएंट्स का होम माना गया है। संस्कृत में इसको खरबूजा कहते हैं या फिर कलिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है पंपकिन या फिर कद्दू और इसका बोटानिकल नेम होता है कुकरबिटा पेपो। नॉर्थ अमेरिका का नेटिव होता है, लेकिन अथर्ववेद में जो कि 800 बीसी में लिखा गया था उसमें इसका प्रमाण मिलता है। और बुद्धिस्ट जातक जो कथाएं हैं जो कि फोर्थ सेंचुरी एडी में लिखी गई थी उसमें भी इसका प्रमाण मिलता है। संस्कृत में इसे कुरकारो या फिर कुष्मांडा कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है कॉटन या कपास और इसका बोटानिकल नेम होता है गॉसिपियम बारबेडेंस और साउथ अमेरिका का नेटिव होता है, लेकिन इंडिया में इसको वाया पैसिफिक ओशन इंट्रोड्यूस किया गया था और बहुत ही पुराने ज़माने से यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन में कॉटन को कल्टीवेट करने के प्रमाण मिलते हैं।
नेक्स्ट क्रॉप है नाइजर या फिर गुइसोशिया अबाइसिनिका और नाइजर जो है इसका ओरिजिनेशन माना जाता है इथोपियन हाईलैंड्स में एज ऑयल सीड क्रॉप और ये माना गया है जितने भी Ethiopian immigrants third millennium BC में इंडिया आए, वो इस क्रॉप को इंडिया लेकर के आए और संस्कृत में इसको राम तिल कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है सनफ्लावर या फिर सूरजमुखी और बोटानिकल नेम है इसका हेलियांथस एनस। साउथ अमेरिका और सेंट्रल अमेरिका का ये नेटिव होता है, लेकिन चरक संहिता जो कि फोर्थ सेंचुरी एडी में लिखी गई थी, उसमें इसके प्रमाण मिलते हैं। संस्कृत नेम्स हैं आदित्य भक्त या फिर सूर्यमुखी। नेक्स्ट क्रॉप है केनाफ या फिर डेकन हेम्प, जिसको हिबिस्कस कैनाबिनस भी कहते हैं और अफ्रीका में इसका ओरिजिन हुआ था, लेकिन ये इंडिया में वाया पर्शिया होती हुई फैल गई और संस्कृत के लिटरेचर्स में सेवेंथ सेंचुरी में इसके प्रमाण मिलते हैं और संस्कृत में इसको बाल मूलिका कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है दोस्तों बार्ले, जिसको हम होडियम वल्गेर भी कहते हैं और फर्टाइल क्रिसेंट में डोमेस्टिकेट होने वाला ये पहला ग्रेन है। हमारे संस्कृत रिकॉर्ड्स में बार्ले को मेंशन किया गया है, जिसमें इसको यव या फिर अक्षत कहा गया है। नेक्स्ट क्रॉप है स्वीट पोटैटो या फिर शकरकंदी, जिसको हम आइपोमिया बटाटस कहते हैं। साउथ अमेरिका का ये नेटिव होता है और संस्कृत में इसको वल्ली या फिर रक्तलूह भी कहते हैं। नेक्स्ट क्रॉप है दोस्तों बॉटल गॉर्ड, जिसको हम लौकी या घिया कहते हैं और इसका बोटानिकल नेम है लैजिनेरिया साइसरेरिया और अफ्रीका इसका ओरिजिन होता है। संस्कृत में हम इसको अलबू या फिर कुटुकुंभी भी कहते हैं। ये तो हुई दोस्तों ऐसी क्रॉप्स की बातें जो बाहर से इंडिया में आई। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसी क्रॉप्स की जिसका ओरिजिन इंडिया में हुआ और यहाँ से वो पूरे आ, पूरे world में फैल गई। तो पहली क्रॉप है राइस, जिसको हम चावल भी कहते हैं या धान कहते हैं या अक्षत कहते हैं। इसका बोटानिकल नेम होता है ओराइजा सटाइवा और सबसे इम्पॉर्टेंट सेंटर ऑफ कल्टीवेशन है राइस का इंडिया और आज भी सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में इंडिया के राइस ही ग्रो किया जाता है। तो हिस्टोरियंस ये बिलीव करते हैं कि सबसे पहले जो हमारे हिमालय के फुट हिल्स थे वहाँ से स्ट्रेच होता हुआ बर्मा, थाईलैंड, लाओस, वियतनाम और सदर्न चाइना तक इसकी खेती होती थी और इसी वजह से ये जितना इंडिया में फेमस है वैसे ही उतना ही सदर्न चाइना में भी फेमस है। दूसरा जो क्रॉप है इंडिया में जिसका डोमेस्टिकेशन हुआ वो है बेल या फिर वुड एप्पल और शिवजी पर बेल के पत्ते चढ़ाए जाते हैं और ये नेटिव है इंडिया का, नेपाल और म्यांमार का और बहुत ही सेक्रेड ट्री होता है क्योंकि जितने भी शिव भक्त हैं वो बेल पत्र शिव पर चढ़ाते हैं और इसको संस्कृत में बिल्व कहते हैं।
नेक्स्ट क्रॉप है दोस्तों ब्लैक पेपर, जिसके लिए बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी गई और इसको ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता था और इसी की वजह से वास्को द गामा, कोलंबस ये सब भारत की खोज के लिए निकल पड़े थे। इसका बोटानिकल नेम होता है पाइपर नाइग्रम। ये पाइपर लॉन्गम से बहुत ज़्यादा रिजेंबल करता है। नेक्स्ट क्रॉप है एग प्लांट या फिर ब्रिंजल, जिसको हम बैंगन कहते हैं। सोलोनेसी फैमिली का होता है। इसका बोटानिकल नेम है सोलेनम मिलोनजेना। ये इंडिया का नेटिव होता है और यहीं से वो सदर्न और ईस्टर्न एशिया में फैल गया। नेक्स्ट क्रॉप है दोस्तों बेर, जिसको हम इंडियन प्लम कहते हैं, जिसको हम जिजिफस मोरोशियाना भी कहते हैं। तो इंडो मलेशियन रीजन जो है साउथ ईस्ट एशिया का, वहाँ पे इसका ओरिजिन माना गया है और यहीं से वो मिडिल ईस्ट या फिर इंडियन सब कॉन्टिनेंट, चाइना, ऑस्ट्रेलिया और पैसिफिक आइलैंड्स में फैल गया। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। मैंने आपसे जो एग्जॉटिक क्रॉप्स इंडिया में आई और जो इंडिजिनस क्रॉप्स इंडिया से पूरे विश्व में फैली उसके बारे में डिस्कस किया था।